तो आज जो टॉपिक हम शुरू करेंगे वो कौन सा है, Complementary genes. Complementary genes क्या होता है उसको बहुत ध्यान से समझना है, क्योंकि आज हम तीन टॉपिक मेनली करने वाले हैं और तीनों एक दूसरे से थोड़ा सा डिफरेंस ही है, ठीक है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो बहुत ध्यान से समझना कि मैं बता क्या रहा हूँ। तो देखो Complementary genes के अंदर पहले क्या बोल रहा है, two independent pair of gene, दो इंडिपेंडेंट पेयर ऑफ जीन है। जैसे यहाँ पे मैंने सी और पी दो लिए हुए हैं जीन्स, ठीक है, दोनों पेयर के अंदर है। Which interact to produce a trait together, मतलब अगर कैपिटल सी कैपिटल पी दोनों साथ में आते हैं तो वो कोई ट्रेट एक साथ प्रोड्यूस करेंगे। But each dominant gene alone does not show its own effect, जब वो अकेला डोमिनेंट होगा तो वो अपना इफेक्ट शो नहीं करेगा। क्या मतलब है इस चीज का, समझो इस क्रॉस के जरिए। क्या बोल रहा है यहाँ पे, देखो मैंने यहाँ पे क्या लिया, व्हाइट फ्लावर, राइट, और यहाँ पे भी व्हाइट फ्लावर। अब दोनों व्हाइट फ्लावर है पर दोनों के जीनोटाइप आपको दिख रहे हैं अलग अलग है, अलग अलग है जीनोटाइप। यहाँ पे आप देख रहे हो कैपिटल सी है और यहाँ पे कैपिटल पी है, ठीक है। तो अब मैंने क्या बोला था, dominant gene alone does not show its effect. अब ये डोमिनेंट जीन अलोन अपना इफेक्ट नहीं दिखाएगा क्योंकि ये कैपिटल सी कैपिटल सी कोई इफेक्ट नहीं दिखा रहा, व्हाइट फ्लावर मिल रहे हैं। वहीं पे अगर मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कैपिटल पी कैपिटल पी, तो ये अकेला कैपिटल पी डोमिनेट है, सी वाले के पास कोई डोमिनेट नहीं है, तो ये भी अपना इफेक्ट नहीं दिखा रहा, सिंपल व्हाइट फ्लावर आ रहे हैं। पर जब यहाँ पे आपने फर्स्ट जनरेशन के अंदर देखा, यहाँ से कैपिटल सी और यहाँ से कैपिटल पी दोनों आ गए, तो यहाँ पे capital C small C capital P small P आ गया, तो एक कैपिटल सी आ गया, दूसरा कैपिटल पी आ गया, दोनों जीन साथ में आ गए तो वो अपना एक्सप्रेशन शो करेगा, पर्पल कलर आ गया। तो आपने यहाँ पे क्लियरली देखा, जब ये डोमिनेंट अकेले अकेले प्रेजेंट थे तब कोई इफेक्ट नहीं आ रहा था, पर जब दोनों साथ में आ गए तो वो पर्पल कलर शो कर रहे हैं। ये हुआ कैसे, उस चीज को समझो यहाँ से। ये जो डायग्राम दिखा रखा है, तो यहाँ पे जो हम मेनली स्टडी कर रहे हैं flower colour in Lathyrus odoratus, ठीक है, उसकी बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे मान लो ये कोई प्रिकर्सर है ए, ठीक है, जिसके ऊपर काम करता है जीन सी के द्वारा सिंथेसाइज किया गया एंजाइम, ठीक है, जिसकी वजह से एक इंटरमीडिएट बीच का कोई प्रोडक्ट बनेगा, उसके ऊपर जीन पी के द्वारा जो एंजाइम सिंथेसाइज होगा वो काम करेगा, जिसकी वजह से एंथोसाइनिन फॉर्म हो रहा है जो कलर प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, अगर अकेला सी है तो बी प्रोडक्ट तो फॉर्म हो जाएगा, बीच का जो प्रोडक्ट है, पर एंथोसाइनिन तो प्रोड्यूस नहीं हुआ तो कलर नहीं आएगा, सिंपल।
और वहीं पे अगर मान लो सी प्रेजेंट नहीं है पर पी प्रेजेंट है, तो अगर पी प्रेजेंट है तो उस केस के अंदर क्या होगा कि ए से जब बी ही नहीं बना तो बी से आगे एंथोसाइनिन कैसे बन जाएगा। तो जब ये प्रोसेस ही नहीं हुआ तो आगे वाला प्रोसेस कैसे हो सकता है, क्योंकि बी तो अवेलेबल ही नहीं है। और पर वहीं अगर ये दोनों अवेलेबल है, जीन सी भी अवेलेबल है, जीन पी भी अवेलेबल है, दोनों अवेलेबल है, एंजाइम फॉर्म हो जाएंगे और यहाँ पे एंथोसाइनिन की फॉर्मेशन होगी और यहाँ पर्पल कलर आ जाएगा। सिंपल। इसी का डाई हाइब्रिड क्रॉस आगे किया हुआ है, तो डाई हाइब्रिड क्रॉस के अंदर इसकी सेल्फिंग की, सेल्फिंग करने के बाद आप देखोगे रिजल्ट्स क्या आ रहे हैं। आपके पास दो फिनोटाइप पॉसिबल है, या तो पर्पल आएगा या फिर वाइट आएगा, दो ही आ सकते हैं। तो आप इनका क्रॉस करवा के देखोगे, यहाँ पे ऊपर गैमेट्स मेंशन कर दिए, यहाँ गैमेट, दोनों जगह सेम ही आएंगे, पर आपके पास रेशियो अलग हो जाएगा। अब इस केस के अंदर रेशियो अलग क्या होगा, यहाँ पे आप कैलकुलेट करोगे पर्पल और वाइट वाले कितने हैं। तो पर्पल आप देखो, ये जो मैं लाइन लगा रहा हूँ इसके अंदर ये सारे के सारे कैसे हैं, पर्पल है, और इसके अलावा जितने बच गए वाइट है। तो मैंने एक ट्रायंगल बनाया जिसके अंदर सारे पर्पल है, बाकी वाइट है। तो यहाँ पे नाइन पर्पल हो गए और बाकी सेवन क्या आ गए, वाइट आ गए, ठीक है। और वाइट कहाँ आ रहे हैं, जहाँ पे या तो सिर्फ कैपिटल सी है या फिर सिर्फ कैपिटल पी है। जैसे यहाँ देखो कि सिर्फ कैपिटल सी है, यहाँ पे सिर्फ कैपिटल पी है, तो ये कैसा आएगा, वाइट आएगा। पर आप यहाँ देखोगे दोनों कैपिटल सी और कैपिटल पी आ रहे हैं, यहाँ पे भी कैपिटल सी और कैपिटल पी आ रहा है, तो वहाँ पे पर्पल कलर आ रहा है। तो मेंडल का जो डाई हाइब्रिड क्रॉस था उसके अंदर रेशियो क्या आता था, nine is to three is to three is to one, जबकि यहाँ क्या आ रहा है, नाइन इज टू सेवन, ठीक है, फिनोटिपिक रेशियो। तो ये ध्यान रखना है आपको, क्लियर। Complementary gene. नेक्स्ट अगर बात कर रहा हूं मैं यहाँ Collaboratory जीन। अब ये क्या बोलता है Collaboratory genes, इसको भी समझो। यहाँ क्या बोल रहे हैं, two independent pair of gene, दो इंडिपेंडेंट पेयर ऑफ जीन है। दो इंडिपेंडेंट पेयर्स का मतलब क्या है उसको भी मैं बता देता हूं कि अगर मान लो ये एक क्रोमोसोम है, ये इसका होमोलोग है, ठीक है, ये कोई और होमोलोगस पेयर है। तो अगर मान लो यहाँ पे एक जीन सी प्रेजेंट था, ठीक है, और इसका जो होमोलोग यहाँ पे होगा कैपिटल सी या स्मॉल सी जो भी है वो यहाँ प्रेजेंट है, और कहीं और पे हो सकता है इसके ऊपर यहाँ पी प्रेजेंट है कहीं और दूसरे होमोलोगस क्रोमोसोम के ऊपर। तो ये दो इंडिपेंडेंट पेयर है, ये पेयर अपना अलग है और ये पेयर यहाँ पे अलग है, तो दोनों इंडिपेंडेंट है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहे, ठीक है। Two independent pair of genes which interact to produce a new trait together. तो जैसे वहां पे Complementary के अंदर दोनों साथ आते थे तो एक नया ट्रेट फॉर्म होता था, यहाँ पे भी हो रहा है कि दोनों आपस में इंटरेक्ट करके एक नया ट्रेट फॉर्म कर रहे हैं। But each dominant gene alone produces its own effect. अगर एक डोमिनेंट है जीन अकेला तब भी वो अपना एक्सप्रेशन शो करेगा। जैसे यहाँ पे आप देखो अकेला कैपिटल पी है, तो अगर अकेला कैपिटल पी है तो यहाँ पे पी कोम्ब आ गया, चिकन के अंदर। जब यहाँ पे कैपिटल आर अकेला है तो यहाँ पे रोज कोम्ब आ गया, देख रहे हो। और जब ये दोनों साथ में आ जाते हैं एफ वन जनरेशन के अंदर तो यहाँ पे पी और आर जब दोनों कैपिटल आते हैं तो ये वॉलनट बन रहा है यहाँ पे। तो ये कैसे होता है, दोनों को यहाँ पे आप शेप्स देख सकते हो, दिखा रखी है। सिंपल या सिंगल कोम किस तरीके से होता है, यहाँ देखो ये सिंगल कोम है, ये रोज कोम है, ये पी कोम है और यहाँ पे आपको वॉलनट दिख रहा है। तो ये अलग अलग जो कोम जो ऊपर होते हैं, ये ऊपर का जो है ये किस तरीके का इसका डिजाइन है वो डिपेंड कर रहा है जीन कैसे हैं। अगर सिंगल पी कैपिटल है, अगर एक भी पी कैपिटल है तो कैसा आएगा, पी कोम, मतलब इस तरीके का कोम बनेगा। अगर सिंगल आर कैपिटल है तो किस तरीके का बनेगा, इस तरीके का बनेगा। पर जब दोनों साथ में आते हैं तो walnut, capital P small P capital R small R, तो उस केस के अंदर इस तरीके का बनता है, ठीक है। और जब सारे ही रिसेसिव हैं, कोई भी डोमिनेट नहीं है, तो सिंगल कॉम फॉर्म हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसका डाई हाइब्रिड क्रॉस देख सकते हो। तो डाई हाइब्रिड क्रॉस यहाँ देख रहे हो तो आपके पास जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो क्या आ रहे हैं, वही क्रॉस किया है। गैमेट्स आपको जैसे डाई हाइब्रिड क्रॉस में बनते थे वैसे ही यहाँ पे वो गैमेट्स मेंशन किए हैं, capital P capital R capital P small R, ठीक है। तो पी जो है कैपिटल पी कैपिटल आर दोनों आ रहे हैं, मतलब वालनट आ गया है यहाँ पे। यहाँ पे सिर्फ कैपिटल पी आ रहा है तो इसका मतलब पी है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ कैपिटल आर है तो मतलब रोज है, और यहाँ पे सारे के सारे छोटे हैं तो सिंगल है। जब इसका रेशियो देखा गया तो रेशियो इसका क्या आ रहा है, nine is to three is to three is to one, मतलब जो डाई हाइब्रिड क्रॉस का रेशियो था वही सेम रेशियो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, walnut P rose single. Clear. अभी अगर मैं नेक्स्ट बात करता हूँ Supplementary genes, तो सप्लीमेंट्री को भी ध्यान रखो। अब इसके अंदर और दूसरा वाला collaboratory के अंदर कई बार कंफ्यूजन आ जाता है। इसके अंदर क्या बोल रहा है, the dominant allele of one gene is essential for the development of the concerned phenotype while the other gene modifies the expression of the first gene. मतलब क्या है, एक डोमिनेंट एलील जो है अपना इफेक्ट दिखा रहा है। इस कैपिटल अगर सी है जीन तो वो क्या करता है, ब्लैक कोट माइस प्रोड्यूस कर रहा है अगर कोट कलर की बात करें, और वहीं पे अगर दूसरा एक और डोमिनेंट अगर आ जाता है तो वो उसका इफेक्ट को मॉडिफाई कर देता है जहाँ पे अगाउटी माइस आ गया, ठीक है। तो पहले अल्बिनो था जिसके अंदर कोई कलर नहीं है, अगर जीन सी प्रेजेंट है उसके एंजाइम की वर्क की वजह से ब्लैक कोट आ गया। अब ब्लैक कोट को आगे मॉडिफाई कर दिया दूसरे एक जीन ने, तो यहाँ पे अगाउटी माइस आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से वर्क कर रहा है Supplementary जीन। तो तीनों के अंदर डिफरेंस क्या है दोबारा मैं बता रहा हूँ, एक बार ध्यान से देखो क्या बोल रहा हूँ।
Complementary के अंदर क्या था, two independent pair of gene which interact to produce a trait together. दोनों एक साथ आते हैं डोमिनेंट जीन्स और अपना इफेक्ट दिखाते हैं, पर जब वो अकेले होते हैं तब वो अपना इफेक्ट शो नहीं करते। यहाँ अकेले थे अपना इफेक्ट शो नहीं कर रहे थे, यहाँ पे साथ में आके इफेक्ट शो कर रहे हैं, ठीक है। अब जब हम Collaboratory की बात करते हैं तो इसके अंदर क्या बताया, इसके अंदर बताया दो इंडिपेंडेंट पेयर ऑफ जीन है, इंटरेक्ट कर रहे हैं, न्यू ट्रेट प्रोड्यूस कर रहे हैं एक साथ, but each dominant gene alone produces its own effect. यहाँ पे अगर डोमिनेंट अकेला प्रेजेंट है तब भी वो अपना इफेक्ट शो कर रहा है और साथ में आने के बाद भी अपना इफेक्ट शो कर रहा है, और अगर सारे रिसेसिव है तो वो एक अलग ही ट्रेट है। तो ये था Collaboratory के अंदर, ठीक है। वहीं Supplementary के अंदर क्या कह रहा है कि एक जो जीन है वो अपना इफेक्ट दिखा रहा है और दूसरा जो जीन है वो क्या कर रहा है, उस पहले वाले जीन का जो रिजल्ट आया उसको मॉडिफाई कर रहा है, उसको मॉडिफाई कर दिया इसने, ठीक है। तो इसका जो क्रॉस यहाँ पे दिखाया गया आपको, ब्लैक माउस और एल्बिनो हमने ले लिया, दोनों के बीच में क्रॉस करवा दिया, ठीक है। तो जब क्रॉस करवाएंगे तो यहाँ पे वही आपने गैमेट्स दोनों तरफ मेंशन किए, तो उसके बाद जब रिजल्ट्स देखोगे तो आप मेनली ये जो आप देख रहे हो इस लाइन के अंदर ये सारे के सारे क्या है, अगाउटी, ठीक है। जो अगाउटी कौन सा होता है, जो मतलब ब्राउनिश सा या लाइट ब्राउन से कलर का जो होता है ना चूहा, उसकी बात कर रहे हैं। बाकी ब्लैक कब होगा, जब एक कैपिटल सी होगा। तो यहाँ पे देखो एक कैपिटल सी है, यहाँ पे भी एक कैपिटल सी है, यहाँ पे भी एक कैपिटल सी है। और एल्बिमिनो, एल्बिमिनो मतलब क्या होगा, या तो सारे के सारे छोटे हैं या फिर अकेला कैपिटल ए है, क्योंकि अकेला कैपिटल ए आएगा तो अपना एक्सप्रेशन कैसे दिखाएगा, क्योंकि उसको सी वाला जीन तो रिक्वायर्ड है ही, ठीक है। तो ए को अपना एक्सप्रेशन देने के लिए सी वाले की रिक्वायरमेंट है, पर सी वाले को अपना एक्सप्रेशन देने के लिए ए की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो अगर अकेला ए कैपिटल है तो यहाँ पे ये वाला माइस कैसे आएगा, क्योंकि सी जीन तो था ही नहीं, सी जीन नहीं था तो ब्लैक कोट माइस का तो प्रोड्यूस नहीं है, क्योंकि वो इसी के तो इफेक्ट को मॉडिफाई करता है, तो इसको मॉडिफाई कर ही नहीं सकता। क्लियर हो रही है मेरी बात? तो एल्बिनो माइस के ऊपर अगर आपको अगाउटी माइस चाहिए तो ये दोनों के दोनों जीन प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है। अगर एक प्रेजेंट है तो ब्लैक कोट आएगी माइस के अंदर, और अगर जीन ए भी प्रेजेंट है तो वो क्या करेगा, इसको मॉडिफाई कर देगा किसके अंदर, अगाउटी माइस के अंदर। क्लियर? मुझे बहुत ध्यान से करना ये जो टॉपिक है Chromosomal Theory of Inheritance.
तो Chromosomal Theory of Inheritance जो आपका ये नेक्स्ट टॉपिक है, ये क्या बोलती है? तो क्रोमोसोमल मतलब क्रोमोसोम जो है वो इनहेरिट हो रहे हैं नेक्स्ट जनरेशन के अंदर। तो आप देखते हो जो डीएनए है वो किस फॉर्म में प्रेजेंट होता है सेल्स के अंदर, मेनली chromosomes की फॉर्म में प्रेजेंट होता है। तो जो मेंडल बोल रहा था जीन फैक्टर्स, वो बोल रहा था फैक्टर ट्रांसमिट हो रहे हैं, और जो अब जो थ्योरी जो फॉलो की जाती है Chromosomal Theory of Inheritance, तो दोनों के अंदर लिंक क्या है उसकी भी हम बात करेंगे। पर सबसे पहले हम ये देख लेते हैं Chromosomal Theory of Inheritance है क्या। ये प्रपोज किसने की थी? Walter Sutton and Theodor Boveri, ठीक है, Sutton and Boveri ने दी थी 1902 के अंदर। तो ये आपको ध्यान रखनी है, ये थ्योरी पूछा जाता है किसने दी थी, ठीक है, कई बार इसके ऊपर क्वेश्चन आया गया। अब ये थ्योरी बोल क्या रही है उसको भी समझो। Gametes serve as the bridge between two successive generation. दो सक्सेसिव जनरेशन के बीच में जो ब्रिज का काम कौन कर रहे हैं? गैमेट्स। मेरे ख्याल से किसी का माइक ऑन है, उसको ऑफ कर दो। तो गैमेट्स, क्योंकि आपको पता है गैमेट्स जो है आपस में फ्यूज करके आगे जायगोट बनाते हैं और गैमेट्स पेरेंट्स के जरिए प्रोड्यूस किए जाते हैं, तो वो क्या है, कनेक्ट कर रहा है दो जनरेशन को, तो एक ब्रिज की तरह काम कर रहा है दो जनरेशन के बीच में, सक्सेसिव जनरेशन, ध्यान रखना, कॉन्टिन्यूस जो जनरेशन है उसके बीच में, सही बात है। Male and female gametes play an equal role in contributing hereditary component to future generation. Same सही सही बात है कि अगर एक मेल गैमेट आ रहा है, दूसरा फीमेल गैमेट आ रहा है, दोनों आपस में फ्यूज करते हैं तभी तो जायगोट बनता है। और इसके पास जो हेरिडिटरी मटेरियल होता है और इसके पास जो हेरिडिटरी मटेरियल होता है वो दोनों दोनों इसके अंदर ट्रांसमिट हो जाते हैं। तो अगर मान लो यहाँ पे एक सिंगल क्रोमोसोम इस तरीके से प्रेजेंट है, यहाँ प्रेजेंट है, और इसके अंदर क्या हो जाएगा, यहाँ आके वो क्या हो जाएंगे, पेयर की फॉर्म में प्रेजेंट हो जाएंगे, पेयर अप कर लेंगे। तो दोनों का इक्वल कंट्रीब्यूशन होता है, मेल का भी और फीमेल का भी। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, only the nucleus of sperm combines with the ovum. तो आपको भी ये पता है कि ओवम जो है वुमेन्स के केस के अंदर, और यहाँ पे क्या स्पर्म आता है, ठीक है, तो स्पर्म के अंदर जो न्यूक्लियस है वही सिर्फ इसके अंदर एंटर करता है, बाकी सारा जो पार्ट है वो बाहर ही रह जाता है, ठीक है। तो जो मेनली साइटोप्लाज्म वगैरह और जो भी न्यूट्रिटिव कंटेंट है वो सारा का सारा कहाँ से मिलता है, ओवम से मिलता है। स्पर्म का तो सिर्फ न्यूक्लियस ही इसके अंदर एंटर होता है। रिप्रोडक्शन चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे ये सारा। Thus the hereditary information is contained in nucleus. तो सिंपल सी बात है, हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन किसके अंदर है, न्यूक्लियस के अंदर है।
Chromatin in the nucleus is associated with the cell division in the form of chromosomes. तो क्रोमेटिन जो न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है वो किस फॉर्म में प्रेजेंट होगा, क्रोमोसोम की फॉर्म में, जब सेल डिवीजन होना है। तो ये तो आपने पढ़ा ही है। तो आपने माइटोसिस मियोसिस की जब साइकिल पढ़ी थी आप देखते थे chromosomes का हम देखते थे, सेग्रीगेशन होता था, सेपरेट होते थे और अलग अलग सेल्स के अंदर जाते थे, किस तरीके से होता था, तो वो सारा आपने वहाँ पे पढ़ा हुआ है, राइट। तो जो क्रोमेटिन है वो आगे कंडेंस होकर किस फॉर्म में चला जाता है, chromosomes की फॉर्म में। अब बोल रहा है एनी डिलीशन और एडिशन, अगर कोई भी चीज़ डिलीट हो रही है, ऐड, ऐड हो रही है chromosomes के अंदर, वो स्ट्रक्चरल और फंक्शन चेंज लेके आएगी लिविंग ऑर्गेनिज्म में। क्योंकि आपको पता है अगर क्रोमोसोम है उसका कोई भी सेगमेंट डिलीट हो गया, अगर ये क्रोमोसोम का एक सेगमेंट है इसके अंदर से ये वाला पार्ट मान लो डिलीट हो गया, तो यहाँ पे जो जीन्स थे वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, चले गए, खत्म हो गए, तो उनका एक्सप्रेशन भी क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। अगर कोई यहाँ पे हमने ऐड कर दिया जीन, अगर इसके अंदर ऐड कर दिया तो वो जीन जिस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो अपना एक्सप्रेशन दिखा देगा उस ऑर्गेनिज्म के अंदर, तो उसकी वजह से क्या होगा, अब आपको पता है क्रोमोसोम के अंदर कोई चेंज आने का मतलब क्या है, डीएनए के अंदर चेंज आना। अगर डीएनए के अंदर चेंज आया तो वो कुछ ना कुछ फिनोटिपिक इफेक्ट आपकी बॉडी के अंदर चेंज करेगा, या फिर आपकी बॉडी की फिजियोलॉजी के अंदर कुछ ना कुछ चेंज लेके आएगा। तो सिंपल है, या तो जो भी रोल प्ले कर रहा है वो जीन उसके अंदर इफेक्ट आएगा। क्लियर। आगे बढ़ रहे हैं, sort of parallelism is observed between Mendelian factors and chromosome. Chromosomes और मेंडेलियन फैक्टर्स के बीच में क्या आता है, एक Parallelism है, जिसको भी हम स्टडी करेंगे आगे कि क्या मेंडेलियन फैक्टर जो बात करें थे और यहाँ क्रोमोसोमल थ्योरी में बोल रहे हैं वो दोनों एक दूसरे के पैरेलल है या नहीं है। नेक्स्ट बोल रहा है determination of sex in most of organism is affected by sex chromosome. तो आपको पता है सेक्स डिटरमाइन करने के लिए मेनली सेक्स chromosomes ही रेस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे आप ह्यूमंस की बात करते हो तो हम क्या बोलते हैं, 44 प्लस एक्स एक्स किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, फीमेल के अंदर प्रेजेंट है, जबकि मेल के अंदर क्या होते हैं, एक्स वाई प्रेजेंट होते हैं। तो ये सेक्स chromosomes जो हैं वही डिसाइड कर रहे हैं कि कौन सा सेक्स होगा, मेल होगा या फीमेल होगा, है ना। और पर कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर इन्वायरमेंटल जो फैक्टर्स होते हैं वो डिसाइड करते हैं, तो इसलिए लिखा मोस्ट ऑफ, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर बात करते हैं Parallelism, तो ये आपका जो अभी तक बताया वो सारा का सारा था क्रोमोसोम थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस के अंदर है क्या पॉइंट। सिंपल पॉइंट्स है जो आपने पहले भी पढ़े हुए हैं, पर अब हमने थ्योरीज के फॉर्म में पढ़े हैं। नेक्स्ट जो आपको बता रहे हैं कि Parallelism, दोनों थ्योरी के बीच में Parallelism क्या है, मेंडेलियन फैक्टर और क्रोमोसोमल थ्योरी के बीच में। तो फर्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, chromosome occur in homologous pair. Chromosome जो होते हैं होमोलोगस पेयर के अंदर होते हैं। आप जब भी अगर क्रोमोसोम देखते हो इस तरीके से उसको पेयर की फॉर्म में बनाते हो, ठीक है, ये होमोलोगस पेयर ऑफ क्रोमोसोम होता है, इसलिए तो बोलते हैं डिप्लॉयड, जिसके अंदर टू सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है। ठीक है, यही बोलती थी क्रोमोसोमल थ्योरी। और मेंडल ने भी इंज्यूम क्या किया था, जो फैक्टर्स होते हैं वो पेयर की फॉर्म में होते हैं। तो, तो अगर फैक्टर्स पेयर की फॉर्म के अंदर हैं तो इसका मतलब क्या है, मेंडल का जो लॉ था पेयर ऑफ फैक्टर्स, तो उसको और ये क्रोमोसोम जो होमोलोगस पेयर है दोनों एक दूसरे से रिलेट कर रहे हैं, दोनों के बीच में Parallelism प्रेजेंट है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं, the paired synapsed homologous chromosome separate in meiosis first. Meiosis first के दौरान दोनों क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। That each gamete receives one chromosome of each homologous pair, pair में से एक ही रिसीव करते हैं। तो इसको हम एक क्रॉस के जरिए जान लेते हैं। तो अगर मान लो ये होमोलोगस पेयर है, तो ये क्या होमोलोगस पेयर ऑफ क्रोमोसोम है जिसके पास क्या है, ये जीन्स प्रेजेंट है, कैपिटल वाई और स्मॉल वाई। अब क्या होगा, जब मियोसिस फर्स्ट होगा तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, आपस में सेपरेट हो जाएंगे। तो यहाँ आप देख रहे हो मियोसिस फर्स्ट के बाद ये दोनों क्या हो गए, सेपरेट हो गए, दोनों के दोनों सेपरेट हो गए। ठीक है, क्योंकि आप देखते हो इसके साथ क्या होगा, स्पिंडल फाइबर्स वगैरह जुड़ेंगे और ये दोनों सेपरेट हो जाएंगे। अब क्या होगा, मियोसिस टू के बाद ये जो क्रोमोसोम है इनके बीच में मियोसिस टू के अंदर सेंट्रोमेयर से डिवाइड कर जाते हैं और ये जो है अलग-अलग हो जाते हैं सेगमेंट्स। ठीक है, तो ये भी क्या हो गए, सेपरेट हो गए, क्रोमेटिड्स जो है वो सेपरेट हो गए क्रोमोसोम के, तो जिसकी वजह से चार पॉसिबल फॉर्म्स इसकी मिल गई गैमेट्स के अंदर। ठीक है, तो ये क्या हो रहे हैं, इस फॉर्म में सेपरेट होते हैं, वही यहाँ पे बोल रहे हैं the paired homologous chromosome separate in meiosis first so that each gamete receives one chromosome of each homologous pair. एक गैमेट के अंदर एक होमोलोगस पेयर का एक ही क्रोमोसोम जाएगा। मेंडल ने भी क्या दिया था, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन दिया था। मेंडल का लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या कहता है, पेयर्ड फैक्टर जो है वो सेपरेट होते हैं गैमेट फॉर्मेशन के दौरान और हर गैमेट के अंदर एक फैक्टर ही जाता है पेयर में से। यही तो इसने बोला था मेंडल ने। तो मेंडल का लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जो है वो रिलेट कर रहा है किसके साथ, जो क्रोमोसोम के होमोलोगस पेयर जो प्रेजेंट होते हैं वो सेपरेट होते हैं मियोसिस फर्स्ट में उसके साथ। क्लियर। नेक्स्ट जो है बोल रहे हैं the chromosomes of the various homologous pairs are assorted at random in meiosis. तो क्योंकि एक ऑर्गेनिज्म के अंदर एक ही क्रोमोसोम तो होता नहीं, बहुत सारे क्रोमोसोम होते हैं और वो सारे के सारे इंडिपेंडेंटली एसोर्ट होते हैं, किसी पे डिपेंड थोड़ी करते हैं वो। और मेंडल का लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट भी यही बोलता है। तो जो जीन्स हैं, जो फैक्टर्स प्रेजेंट होते हैं वो इंडिपेंडेंटली एसोर्ट होते हैं, वो एक दूसरे को अफेक्ट नहीं करते गैमेट फॉर्मेशन के दौरान, और जब आगे साथ में आना है और फ्यूज करना है तब भी। तो यहाँ पे मैंने आपको डायग्राम से दिखा रखा है, ये देख लो। तो ये दो पेयर हैं, दो पेयर हैं, एक पेयर तो ये हो गया होमोलोगस क्रोमोसोम का, एक पेयर ये हो गया, ठीक है। तो ये वाला जो पेयर है ये अपना असॉर्ट होगा, ये वाला अपना होगा, ठीक है। इसके अंदर दोनों पॉसिबिलिटी है, अरेंजमेंट कैसे भी हो सकता है, हो सकता है कैपिटल वाई इधर है, हो सकता है यहाँ पे स्मॉल वाई इधर की तरफ है लेफ्ट साइड में, तो दोनों पॉसिबिलिटी है, तो दोनों पॉसिबिलिटी को यहाँ शो कर दिया। आगे जो है ये सेपरेट हो जाएंगे, तो ये यहाँ पे आपको सेपरेशन दिखा दिया इनका। तो ये क्या हो गए, होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो गए, और यहाँ पे फिर मियोसिस सेकंड के अंदर क्या होगा, क्रोमेटिड्स आपस में भी सेपरेट हो जाएंगे, तो वो यहाँ पे शो कर दिया, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट भी उसके साथ रिलेट कर गया। उसके बाद क्या बोल रहे हैं, the homologous chromosomes from two parents come together in the zygote. आपने अभी पढ़ा था मेल और फीमेल गैमेट जो है आपस में जुड़ के जो है आगे जाइगोट फॉर्म करते हैं, तो कंट्रीब्यूशन मेल का भी रहता है और फीमेल का भी रहता है, ठीक है, जिसकी वजह से जो जो डिप्लॉइडी है वो दोबारा मेंटेन हो जाती है, रिस्टोर हो जाती है। और जो मेंडल ने भी ये बोला था पैटर्नल और मैटरनल करैक्टर दोनों मिक्सअप होते हैं प्रोजेनी के अंदर। एक जो अगर हम जब लेते थे capital T capital T small T small T, एक मेल का ले रहे हैं एक फीमेल का ले रहे हैं, मान लो ये मेल का है ये फीमेल का है, तो ये यहाँ से कैपिटल टी आ रहा था, यहाँ से स्मॉल टी आ रहा था, कैपिटल टी स्मॉल टी, तो एक तो आ रहा था किसका, पैटर्नल, और एक क्या आ रहा था मैटरनल, तो दोनों का आ गया ना यहाँ पे, तो यही तो हम यहाँ बोल रहे थे, ठीक है। आगे लास्ट पॉइंट क्या बोल रहे हैं, chromosomes retain their structure and individuality throughout the life cycle of an individual whether they are noticeable or not. Chromosome जो है अपनी स्ट्रक्चर और इंडिविजुअलिटी मेंटेन करके रखते हैं पूरे लाइफ टाइम के अंदर, चाहे वो आपको नोटिसेबल है या नहीं, अपना एक्सप्रेशन दे रहे हैं या नहीं दे रहे। मेंडल ने भी तो यही कहा था, characters are not lost even when they are not expressed. अगर वो एक्सप्रेस नहीं होते तब भी वो लॉस नहीं होते, ठीक है ना। जैसे आप देख रहे थे लॉ ऑफ डोमिनेंस के अंदर क्या था, स्मॉल टी था, ये अपना एक्सप्रेशन नहीं दे रहा था, पर ये लॉस नहीं हुआ था, ये नेक्स्ट जनरेशन के अंदर आके अपना एक्सप्रेशन दिखा रहा था। जब हमने किया था मोनोहाइब्रिड तो उसका एफ टू जनरेशन देखी थी। तो यहाँ पे भी यही बोल रहे हैं, क्रोमोसोम जो है अपना जो स्ट्रक्चर वो मेंटेन करता है और अपने को लॉस नहीं होने देता, अपनी लाइफ टाइम के अंदर वो मेंटेन करके रखेगा, ठीक है। तो ये जो सारे के सारे पॉइंट्स थे ये किसको शो कर रहे थे, Chromosomal Theory of Inheritance, और जो Parallelism है उसका मेंडल फैक्टर के साथ वो भी सारा का सारा मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दिया। उम्मीद कर रहा हूँ आप सबको समझ में आ गया।